हलो एवरिवान देस इस निलूफे निहा खान और वेलकम तो आई यूटूब चैनल सिक्षाले तो आज हम बात करेंगे हमारे थर्ड चैप्टर के बारे में जिसका नाम है नाजिवाद और हिटलर का उधर यानि की नाजिजम एन दाराइज ओफ हिटलर यह वाला चैप्टर ह कई confusion create हो गए इसी वज़े से हम continue करेंगे अपने notes के साथ क्यों क्योंकि ज्यादा तर बच्चे notes के साथ ही classes चाहते हैं अब मैं आपको एक चीज़ क्लियर करना चाहूंगी कि इस topic में हम किन-किन topics के बारे में बात करेंगे अगर आप अपना slivers देखेंगे तो उसमें नाजिजम जो चैप्टर दे रखा है topic जो दे रखा है उसमें कुछ subtitles दे रखे हैं ठीक है जिसमें की birth of Weimar Republic का यानि की वाइमर गंडाज का उदे पहला topic दे रखा है दूसरा आपका topic subtitle दे रखा है Hitler का उदे ठीक है यानि की Hitler's rise of power उसका उदे और उसकी शक्तियां ठीक है फिर उसके बाद जो आपका topic दे रखा है the Nazi world view ठीक है यानि की नाजियों का नाजियों जो थे उनका worldwide क्या view था वो किस तरीके से दुनिया को देख रहे थे ठीक है और जो यूथ था यानि की युवाओ की कैस्तिती थी ठीक है इसमें एक topic हम और पढ़ेंगे वो था महिलाओ की स्तिती वो आपके slaybers में नहीं दे रखा लेकिन आपका महिलाओ की स्तिती से question 101% आता ही है तो इसलिए मैंने उसे भी add-on कर दिया है उसके बाद इसके बाद जो आ जो एक कहते है ना मानफता के खिलाफ की थी उनके खिलाफ तो लास्ट हमारा वह वाला topic रहेगा उन सभी के बारे में हम बात करेंगे और हाँ एक चीज में आपकी clear करना चाहूंगी कि चाहें आप Hindi medium से हो चाहें आप English medium से हो ये notes दोनों के लिए ही उतने ही useful रहेंगे ठीक ताकि आपको कोई issue ना हूँ ठीक है तो अब हम अपना शुरू करते हैं chapter देखी chapter शुरू करने से पहले है एक नाचसी वाद और हिटलर देखी नाचसी वाद एक विचारधारा है और हिटलर हिटलर को हिटलर एक तरीके से जिसने इस विचारधारों को फैलाया और इस important role play Hitler करता है तो इसे लिए हमारा नात्सिवाद और Hitler दोनों का ही topic बहुत जादा important role play करता है लेकिन अगर आप किसी भी topic को पढ़ने से पहले उसकी परिस्तितियों को समझ लेंगे तो आपको टॉपिक पूरा समझा जाएगा अब टॉपिक को समझेंगे कैसे देखे जब प्रतम विश्वी यह दुआ था है एक चीज और मैं आपको बता दू कि जो फस्ट वर्ड वार है और सेकिंड वर्ड वार ठीक है दोनों का ही है न आपके फस्ट वर्ड वार का तो सेकिंड चैप टॉपिक या तो कल प्रोवाइड कर देती हूं या फिर परसो ठीक है डिपेंड करेगा ठीक है तो यह टॉपिक मैं अलग से प्रोवाइड करूंगी ताकि आप उनको थोड़ा सा अच्छी तरीके से चीजे कर ले और हाँ यह याद रखेगा फस्ट वर्ड वर्ड और सेकि वर्ड से कोशन आते हैं ठीक है इस चीज को बिल्कुल भी निगलेट नहीं करना अब यहाँ पर हम बात कर रहे थे नाथसी वाद की यानि कि कह लिजे एक हिटलर नाथसी वाद का उदय कैसे हुआ या फिर कह लिजे हिटलर का किस तरीके से उदय हुआ अगर आप इन परिस नहीं होंगे ठीक है लेकिन अगर आप रटाफिकेशन करेंगे तो चीजे आपके लिए थोड़ी सी मुश्किल होती चली जाएंगी तो सबसे बड़ा जो में कारण जो माना जाता है नासिवाद और हिटलर के उदय का वह माना जाता है प्रथम विश्व युद ठीक है तो काफी मतलब आर्थिक रूप से भी और मानसिक रूप से भी हर तरीके से विश्व को प्रभावित किया था और यहां पर जर्मनी के क्या एक इस्तिती थी कि जर्मनी पे ही सारा दोश्ट लगा दिया था कि जर्मनी की वज़े से ही प्रतम विश्व युद हुआ ठीक है और विश्वियुद होने के कारणों को अगर आप पढ़ेंगे तो देखे मित्र राष्टिय और जो आपका प्रतम विश्वियुद था ये दो गुटों के बीच में हुआ कौन-कौन से मित्र राष्टिय और केंड्री शक्तिय आप इन में भी मुख्ये कौन-कौन थे जैसे कि मि ब्रिटेन रूस और केंद्रे शक्तियों में आपका जर्मनी और तुर्की ठीक है बाद में और भी देश एड हुए लेकिन उन चीजों को आप थोड़ा सा लेके चलिए लेकिन ये तो आपको यादना होना चाहिए कि मित्र राष्टियों में कौन-कौन से थे और केंद्रे र प्रारंब हो गई थी नाचसी वात की और हार के बाद इन पर थोपी गई जो संधियां थी जैसे कि आप देखिए वर्साई की संधी ठीक है और यह जो वर्साई की संधी थी ना ये बहुत बड़ा अपमान का कारण बन चुकी थी जर्मिनियों के लिए ठीक है अब यह क्या जादा लगाया गया था जैसे कि जर्मनी के सारे उपनिवेश जो थे ना 10 परसंट अबादी वाले ठीक है तेरा परसंट भूबाग 75 परसंट लोह बंडार और 26 परसंट कोईला बंडार पर मित्र राश्टो का मतलब कभजा हो गया था उन्होंने आपस में उसे बाट लिया युद अपराद बोध के तहट छे अरब पॉंड का जुर्माना था इसके अंतरगत ठीक है और यह जो वर्साई की संदी है ना यह यह कह लिजे पूरे जो एक विचारधारा कह लिजे या फिर हिटलर की कह लिजे यह कहीं ना कहीं पूरी जर्मनी पे सबसे बड़ा एक है अपमान वाली बात थी और यह जो छे अरब पॉंड का जो एक तो जुर्माना जो लगाया गया था ठीक है और युद की शती के लिए सिर्फ और सिर्मनी को ही गलत ठेरा देना ठीक है इसके लिए लोगों का एक है ना नजरिया चेंज हो जो गया था सरकार की तरफ से देख को को यह महसूस होने लग जाए कि हमारे देश का अपमान हुआ है ठीक है लोगों में घिरना आने लग जाए अपने देश की सरकार को लेकर अपने लोगों को लेकर हैं लोग डिस्क्रिमिनेट करने लग जाए चीजों को तो वहां से ना चीज खराब होनी शुरू होने शक्तिशाली बना लिया कि आप अगर इस चैप्टर को पूरा पढ़ेंगे न तो आपको पता चलेगा कि लोगों के साथ किस बरबरता के साथ लोगों के साथ बुरा किया गया ठीक है लोगों को मतलब जानवरों के साथ भी इस तरीके का सलूख नहीं होता था जिस तरीके की यहूदियों के साथ वहारा किया गया जिपसियों के साथ सलूख किया गया मानसिक रूप से जो बिकलांग बच्चे थे जो कि जर्मनी के ही थे ठीक है जर्मनी के नागरिक थे उन लोगों सतर हजार लोगों को मारा गया था तो इन सब चीजों को जब आप देखेंगे आप समझेंगे तो आपको पता चलेगा देखेंगे तो आपको याद होने ही होने चाहिए लेकिन परिस्तितियां आपको याद में क्या क्या हुआ ठीक तो युद का सारा हरजाना जर्मनी पे तोप दिया गया ठीक है और जर्मनी के सारे उपनिवेश की 10% अबादी ठीक है 13% भूबाग 75% लोह बंडार और 26% कोईला बंडार को मित्र राष्टों में आपस में भात लिया था आप समझ रहे हो इस चीज का कितना बड़ा अपमान था जर्मनी के लिए ठीक है फिर उसके बाद 6 अरब बॉंड का जर्माना उन्पर ठीक है इनी परिस्तितियों में हुआ वाइमर गंडार्जे का उद्धे हुआ क्योंकि जो जर्मनी का राजा था उसने अपने पत से इस्तिफा दे चुका था और उस इनी पर वाइमर अच्छा एक चीज मैं बता दूं वाइमर एक जगा का नाम है ठीक है जहां पर यह हुआ था ठीक है तो वाइमर गंडार्जे की स्थापना हुई अब इनी परिस्तितियों में आप समझ सकते हो कि जो शाशक है समराथ है वो यहां से जा चुका है एक तरीक देश को एक स्तिता में लाने के लिए या पर कह लेजे कि अपनी स्तिती को अच्छा करने के लिए अपने देश को संभालने के लिए सरकार का गठन किया गया लेकिन क्या हुआ इससे इंपक्ट क्या पड़ा कि जब वाइमर गंडार्जे उद्य हुआ तो उन्होंने उनके मन में ये घ्रना आगा चुपी थी कि वर्साई की संदी एक बहुत बड़ा अपमान है जर्मनियों के लिए दूसरे चीज देखें यहां पर वाइमर गंडाजे की शुरूआत वर्साई की संदी के साथ हुई जिसने जर्मनी की हार का कामियाजा बुकता और सारी समस् लोगों की स्तिती पहले से युद्ध की वज़े से खराब थी और दूसरे इस्तिति यह खराब होने पर आ गई थी कि वर्साई की संदी लोगों पर थोपी घए थी वह लोगों पर बहुत जादा हावी हो थी ठीक है उसके बात क्या-क्या हुआ देकी वाइमर गंडाज यह ये हमारा subtopic 1 है ठीक है जो कि आपके slavers में दे रखा है और प्लीज आप लोगों से request है अपना slavers लेके बैठा गा रहा है और अगर किसी वच्चे ने अपना slavers लिखा नहीं है न कॉपीबर या कहीं टांगा नहीं है तो प्लीज आप लोगों से request है भाई इससे लिख लीजी क और डेली जो भी टॉपिक में कराती हूँ ने देख लिजे टिक करते जाईए और थोड़ा सा अपनी सेल्ट स्टडी भी कीजिए ठीक है क्योंकि मैंने आपको एक चीज बता दी के सेल्ट स्टडी बहुत इंपोर्टन रोल पर प्ले करेंगे आपकी प्रिपरेशन में ठीक है वाइमन गणराजे ने ही वर्साई के संदी पर हस्ताक्षर किया इसलिए इस अपमान का जनक संदी के लिए वाइमन गणराजे को ही जिम्मेदार ठेराया अब जैसे कि आप यह समझे ना कि वाइमन गणराजे ने इस संदी पर हस्ताक्षर किया और इसलिए जर्मनी के जो उन्होंनों उसे ठेहरा दिया थीक है क्योंकि समराट तो अपने आप में रिजाइन करे जा चुका था अपनी मतलब अपनी स्क्लिप्तियों को ट्याग चुका था ठीक है तो वाइमनगांदाजे की इस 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 अंपातन थे deo में खराब थी ठीक है और as usual जर्मनी में भी खराब थी लेकिन इनकी स्थिति और खराब कैसे हुई कि जो ये वर्साई की संदी थोपी गई थी ठीक है और जो इस पे ऐसे ऐसे शर्ते लगा दी गई थी जो कि किसी भी अर्थ व्यवस्ता की कमर तोड़ सकती ती ठीक है क्यों कि आप समझे सकते हैं कि इतने जादा शर्ते जो आर्थिक स्तिती थी वह कहीं न कहीं अब खराब हो चुकी थी जर्मनी की इसी का हुआ हुआ कि 1923 में जर्मनी ने फिर कर्ज चुकाने से मना कर दिया क्यों कि उसका कर्थिक संकटी इतना उत्पन हो चुका था कि बेरोजगारी ठीक है लोग भुकमरी से मर रहे थे लोगों के पास काम नहीं था लोगों के पास खाने के लिए पैसे नहीं थे जो एक कहते हैं ना पाव रोटो की चीजों की कीमत हैं भर चुकी थी तो 1923 में जर्मनी ने कर्ज चुकाने से ही मना कर दिया ठीक है अब यहाँ पर भी अब जब उसने चुकाने साथ उसने अपने आपको दिवालिया घोशित कर दिया लेकिन यहाँ पर भी जो यह फ्रांस तो यहां से आप समझ सकते हो, कि देश की जंता भूकी मर रही है. ठीक है? अब इदर से जो लोगों की परिस्तितियां है, जो आम जंता थी, वो ऐसी परिस्तितियों में, मतलब लोग किस तरीके से, लोगों के लिए, विश्व के लिए, किस तरीके से एक मैसेज जा रहा था ठीक है तो ये सारी चीज़ों में अब हिटलर जो था ना ये इनी परिस्तितियों का वो पायदा उठाएगा अब इसी कही बात क्या हुआ हाँ एक और चीज जो आर्थिक स्थिति से निपटने के लिए जो अमेरिका था उसने डॉप सियो का प्रस्ताफ रखा गया लेकिन एक चीज याद रखना कि यहां पर यह कोशन जरूर पूचा जाता है कि अमेरिका ने किसी योजना के तहत जर्मनी की साहता की थी तो डॉफ्स योजना यह लिख लीजिए कहीं ठीक है बाकी मैं आपको नोट्स में दे दूंगी सारी चीज मनी की तो 1924 से 1928 तक किस्तितियां तो मतलब अब बैटर होती जा रही थी लेकिन अब आया 1929 का काल जिसमें की जो अमेरिका की कॉल स्ट्रीम एक्सचेंज शेयर बजार था ना वाल वाल सॉरी वाल ठीक है उसमें एक ऐसे न वह धराशाई हो गया जिसकी वज़े से अब अम अमेरिका ये डॉफ्स योजरा के तहट जो जर्मनी को सहता कर रहा था ना ये सारी सहता रातो रात बंद कर दी गई अब अमेरिका ने कह दिया कि भाई जब मेरे ही पास नहीं है तो मैं तुम्हें कहां से दूँ ठीक है आप किसी को हेल्प तभी करोगे ना जब आपके पा लिए इतना मतलब इतना जादा कठिन समय ये था कि लोग एक तरीके से लाइन लगाकर अपने गले में तक्ती लगाकर बैठ जाते थे कि मैं कोई भी काम कर सकता हूं और मुझे काम दे दो ठीक है इस तरीके के आप NCRT जब पढ़ेगो ना तो आपको कई फोटो दिखाई देंगे तो आप इन परिस्तितियों को अगर समझेंगे ना तो आपको पता चलेगा कि लोगों की स्तिति कितनी दैनी हो गई थी ठीक है फिर उसके बाद मैं जैसे कि इन्हें आती मुद्रा स्विति का सामना करना पड़ा ठीक है अभी मैंने आपको बता दिया ना जब शेय कर उनका मजाग उड़ाया जाता था और यह कुन्य का अकॉन कहते था रूडी वादी जो लोग थे ना वो वाइमर गंडाजे को नवंबर का अपरादी कहकर मजाग उड़ाया करते थे क्यूं एक तो जो यह संधी हुई थी संधी कब हुई थी आपकी नवम्मेन हुई थी दूसरी चीज कि वाइमर गंडाजे को ही एक तरीके से जर्मनी की हार का दोशी माना जाता था ठीक है इसलिए इन्हें नवंबर के अपरादी कहकर मजाक उड़ाया जाता था अब आप यह याद रखिएगा और कौन कहते थे रोड़ी वादी कहते थे ठीक है इन्हें नाइंटी नाइंटीन नाइंटीन से नाइंटीन थर्टी टू तक आर्थिक महामंदी और उससे और द्योगी पादन के घटने और बेरोजगारी बढ़री की समस्या का भी सामना करना पड़ा अब आप खुद ही देखिए कि ये स्तितियां कितनी खराब होती जा रहीं थी लोगों के लिए इन्ही कार्णों से लोगों का विश्वास वाइमर गड़ाजे से उठ गया था और वे इस बात का इंतजार कर रहे थे कि उनके दुखों को कोई एक तरीके से मतलब एक कोई मसीहा बनके उनके लिए आ जाए ठीक है अब इनी चीजों का फायदा उठा लेता है हिटलर हिटलर बहुत अच्छा वक्ता था वक्ता समझते हैं वक्ता मतलब जो की बोलने में जिसे मतलब एक कह लिजे आप अगर अभी देखेंगे तो जिसे जिसके भाशनों पे मतलब लोग करतारों में बिच जाते थे इतना अच्छा बोलता था लोगों की परेशानियों को और इस तरीके से मसीहा बनके लोगों के बीच में उबराता ना कि जैसे उस वही है जो जर्मनी की इन हलातों से चुटकारा दिला सकता है ठीक है और हुआ भी यही इन्ही प्रिष्ट भूमियों में हिटलर का जन्म होता है या फिर कह लिजे हिटलर का उदे होता है ठीक है अब इसके बाद हम पढ़ेंगे कि हिटलर के उदे के क्या कारण है ठीक है तो हिटलर का उदे जानने से पहले आप इसकी है ने थोड़ी सी परिस्तितियों को समझ लीजिए जैसे कि हिटलर का जो जन्म था वो आउस्ट्रिया में 1889 में हुआ था ठीक है और उस्ट्रिया में हुआ और स्टार्टिंग में इसने क्या करा जर्मन सेना में ये भरती हो गया क्योंकि गरीबी में गरीब परिवार का था और इस्तितियों इतनी खरापनी के इसे कुछ न कुछ काम चाहिए था जिसकी वज़े से इसने सेना में जॉइन हो गया था और जो प्रतम विश्व युद्ध था उसमें इसने संदेक वहाग की भूमी का निभाई थी ठीक है अब आप समझ सकते हो कि जो ये वर्साई की संदी थी या फिर ये जो जुर्माना था इनकी वज़े से ही सब κुछ हो रहा था आप यही ज़ल चीज़े थी वहां की जनता को था इप्रेक्ट कर रही थी लेकिन जो सेना के लोग थी ठीक है समसकते हैं जो सेना में होता है उसके लिए अपना देश कितना परिये होता है उसके लिए तो बहुत जादा important role play करता है वहने देश का मान सम्मान तो यही चीज थी हिटलर के साथ ठीक है हिटलर को ये चीजे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी कि एक तो ये जो जर्मनी पे सारा जुर्माना थोप दिया गया था और हार के लिए जो जर्मनी को ठीक है अब क्या होता है कि इसके जैसे कि संदेश वाग का यह काम करता था इसी में इसने कई मतलब अच्छा काम करता था और बोलता बहुत अच्छा था एक चीज इसकी quality क्या थी यह बोलता बहुत अच्छा था लोग जब जब यह भाशन देता था ना तो लाखों की संख सेना से अपना एक जर्मन फर्टि मैं जॉइन कर लिया, मतलब फिर उसपथी में प्रमुक्ब की नेटा बना, जिसे आगे चलके नाचसी पटी कहा गया, यह याद रख़िएगा, नाचसी पटी पहले क्या नाम था इसका? जर्मन वर्कर्टि पार्टी, यह याद 30 जनवरी 1933 में हिटलर को चांसलर बनाया गया ठीक है अब जैसे कि ये बहुत अच्छा वक्ता था वक्ता समझते हैं कि मतलब जो बोलने में जिसे महारत हाशल हो एक तरीके से मतलब अपने बातों से ही वो सामने वाले को इतना त्रिप्त कर दे कि वो उसकी बातों में समझे कि हाँ भाई मतलब कि यही है हमारा करता धरता यही है जो हमें आगे लेके जाएगा और यही प्रॉपेगेंडा था इन लोगों का जो नाच्सी पार्टी वाले थे इन्होंने इसी तरीके से हिटलर को एक मसीहा के रूप में जर्मन वासियों के सामने रखा ठीक है अब इन प होते हैं जैसे हमारे यहां प्रदान मंतरी होते हैं उनके हाथ में पूरी पावर होगी तो ऐसे ही वहां पर चांसलर होते हैं ठीक है और 1933 में क्या हुआ कि कुछ देखें 1930 जनवरी 1933 में इसने चंसलर पर संभाला और 28 फरवरी को इसने अगनी अध्यादेश जारी कर दिया जैसे फायर डीगरी खे ठीक है तो इसमें क्या करा इसमें जो अगनी अध्यादेश था इसमें इसने डो चैंजेस पहुत ज्यादा बड़े थे एक तो जो लोगों की अभी विक्ति की अजादी थी ना इसे चीन लिया लोगों अब ना तो प्रेस की सुतंतता थी ठीक है और ना ही किसी भी प्रकार की सुतंतता थी ना लोगों के जो मौलिक अधिकार थे उन्हें चीन लिया गया था और अपातकाल की स्थिति अपातकाल लगा दिया ठीक है, unlimited time के लिए, यानि कि मतलब अब उसी की हाथ में था, दूसरा एक article था इसमें, article 48A, अनुचेद, ठीक है, अनुचेद 48A, जिसमें कि इसके पास ऐसी ताकते थी, कि ये अब जो सारी शक्तिया अपने हाथ में, अपने according ले सकता था, और इसने उसी का ही फायदा उठाय अब क्या हुआ, ये सारी चीज़े करते, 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 आप देखे, एक महीने के अंदर अंदर, 30 जनवरी को वो चांसलर बना है, और 28 फरवरी को उसने अगनी अध्यदेश चारी कर दिया, इनी परिस्तितियों में ये कह लीजे, लोगों का जो, आप पता नहीं, वो क करती की थी, दश्या बहुत कराब करती थी, अब क्या हुआ, कि हिटलर का उद्य के कारण क्या थे, कि एक तो वर्साई की संदी, ठीक है, और उसकी शर्ते, अब मैंने ये आपको समझा दिया, आप दुवारा नहीं समझाऊंगी, दूसरी चीज़ क्या हुई, वाइमन गड लेकिन सरवहारा करन मतलब लोगों को अब ये डल लगने लग गया था, कि हम कहीं मजदूर बनकर ही न रह जाएं, ठीक है, हम क्या कहते हैं, लोग हम पे साशन करेंगे और हम कहीं मजदूर बनकर ही विश्व में स्तापित न हो जाएं, और चटी क्या था, नासी सांग बच्चे थे, यही है, फिर इसके बाद परविरतन वादियों और समाज वादियों के बीच में आपसी फूट, जो आपसी फूट थी, यह भी बहुत इंपॉर्टन थी, ठीक है, अब इनी सब चीजों के ध्यान में रखते हुए, हिटलर का उदय होता है, और हिटलर इनी सब चीजों की वज़े से अपने, कह लिजे, उड़े तो लोगों ने सोचा था कि लोगों का उत्थान होगा, लेकिन अब जो हिटलर था, उसने और चीजे खराब कर दी थी, लोगों के लिए, और परिस्तितियां बहुत खराब होई थी, जैसे नाथियों का विश्व हिटलर था, हिटलर एक विज्ञानिक थे, जिन्होंने, कह लिजे, नशली शरिष्टता का सिध्यानत दिया था, लेकिन उन्होंने वो जानवरों, पोधों, इन सब के उस पर दिया था, लेकिन इसने क्या करा, इसी को ही बेज बनाते हुए, लोगों पर ये स्तापित कर दि अब इसने क्या कहा, कि जो नौडिक आरेन है न, वही सर्वसेष्ट है, नीली आखे जिनकी है, ठीक है, और जो बाकी जैसे यहूदी हैं, जिपसी हैं, यह बिल्कुल निचले पायदान पर है, सबसे निचले पर यहूदियों को रखा, फिर बाद में और और लोगों को भी रखा, लेकिन सबसे निचले पर यहूदी थे और सबसे उचे पर आपके यह नौडिक आरेन हो गए, ठीक है, जैसे कि आप समझे, ब्रामन और शुद्रों की बात की जा रही है, ठीक है, लेकिन यहां तो वर्ण विवस्ता में और हिटलर की एक वर्ण विवस्ता में अलग आप यहां जाते हैं, कि इसने गैस चेंबर बनाए, और उन गैस चेंबर में लोगों को जानवरों की तरह ठूज दिया जाता था, और गैस ऑन कर दी जाती थी, और लोग आप उन लोगों की परिस्तितियों को अंदाज लगाईए, कि लोगों को पता है कि उन्हें उस चें आप थी, कि बस आप अगर यह पूरा चेप्टर पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि किस तरीके से लोगों की परिस्तितियां थी, आप उन फोटोस के देखिएगा, फोटोस को देखिएगा, तो फोटोस में आपको चीज़ पता चलेंगी, जीवन परीदी अपने लोगों को बसाने के लिए जगाओं पर कबजा करना, ज्यादा इलागों पर अपना कबजा करना, इन सब स्तितियों से यह स्तितियों को मानता था, ठीक है, अब इसने क्या करा, कि वहाँ इसके एक अर्थ शास्त्री थे, ठीक है, उनका हर्मंतर नाम था, I don't know, मैं एक वार बता दूंगी आपको, एचसे ही कुछ था, आपको याद आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, ठीक है, उन्होंने ये कहा था कि आर्थिक स्तिति अभी जर्मनी की अच्छी नहीं है, तो आप थोड़ा सा कोश को थोड़ा समाल करी खर्च करें, यही चीज हिटलर को पस आपको कोई भी उत्थान नहीं कर सकता, ठीक है, और आप इस चीज को समझेगा, कि बच्चे जो कि मासूम बच्चे थे ना, उन तक को यहां बख्षा नहीं गया, उन तक से इतने भेदवाग, इतनी परिस्तितियां उनकी खराब कर दी थी, कि बच्चे तक आपने स्टार् युद के बाद उसका बाप, जो उसके पिता थे, उन्होंने आत्महत्या कर ली, ठीक है, तो यह सारी चीजे बता रही थी, कि लोगों के क्या इस्तितियां थी उस समय, और राश्टे समाजवात का उध्य, ठीक है, यानि कि लोग राश्टेता की एक भावना जो थी ना, उ अपने राश्टे की चीजों को ही आगे लेकर भढ़ना, ये इनकी एक स्टाटेजी थी, फिर इसके बाद हम बात करते हैं, जर्मनी में युवाओ की स्थिति, अगर आप युवाओ की स्थिति के बारे में बात करेंगे न, तो यहां दो तिन कोश्चन आते हैं, एक तो आत प्रवच्चम, ठीक है, ये जो शारीरिक आशक्षम जो लोग थे, अब आप एक चीज समझेए, कि एक प्रवच्ट में आपको बताना चाहरी हूं, आप ये देखिए, 60 लाख यहूदियों को मौत के घाट उतार गया था, जिसमें 60 लाख यहूदी, 2 लाख जिप्सी और 2 पॉलेंड के निवासी थे, और 70,000 जो थे वो थे आपके जो विकलांग, जो जर्मनी के ही लोग थे, इसे कहीं न कहीं साइट में नोट डाउन कर लीजेगा, क्योंकि इस ताइप के कोश्यन है न, बहुत पूछे जाते हैं, जो फैक्ट से रिलेटेड होते हैं, ठीक है, थ जर्मन और यहूदी जो बच्चे थे न, उन्हें एक साथ बैठने की अनुमती नहीं थी, वो एक साथ नहीं बैठे जारते हैं, और बच्चों के मन में भी ये भावना विक्सित की जारी थी, कि मर्दों को कठोर होना चाहिए, ठीक है, और ओरतों को सिर्फ और से बच्चा पैदा करने और उनकी परवरिश करने के लिए ही, इस तरीके से मतलब मर्दों और ओरतों में, ये फर्क है कि ओरतें वो सबसे अच्छी औरत होगी, जो जादा बच्चे पैदा करेगी, ठीक है, ये तिंकिंग थी उस समय में, ठीक है, और यहीं चीज़े खतम नहीं हो रही ठीक है, उनके गले में तक्तियां डालके, कि हमने अपने राष्ट के साथ बहुत अपमान वाली चीज़ की है, उनका पूरा एक जलूस निकाला जाता था, ठीक है, तो ये बच्चों के साथ क्या परिस्तितियां थी, ये एक साथ नहीं बैठ सकते थे, ठीक है, और इसमें आप NCRT में फोटो जरूर देखिएगा, ठीक है, आपको रियालिटी पता चलेगी, उस टाइम के वर्ल्ट की, जर्मनी की, ठीक है, येहूदी, जिपसी और शारी क्रूप से असक्षम बच्चों को, देखे, पहले तो इन्हें स्कूल से ही निकाल दिया गया, ठीक है, पिर पूरा पाठे करम स्ताफित कर दिया, कि हाँ इस तरीके से भेदवाप किया जाएगा, यहूदीयों के साथ, ठीक है, और इन्हें प्रोपोगेंड़ा जो इनका था ना, अब एक चीज याद रखेगा, यहाँ पर नामों से दो तीन कोश्चन जो आते हैं, वो ये, कि दस सा साल के बच्चों को कौन से संगठन में शामिल किया जाता था, ठीक है, या फिर आप से इस तरीके से कोशन पूछे जा सकता है, कि यूफोक का संबंद किस से है, तो दस साल के बच्चों को इस यूवा संगठन था, यह एक जिसमें कि शामिल किया जाता था, ताकि उन्हें इस तरीके से कठोर बनना है और जो 14 साल के बच्चे थे उन लोगों के लिए हिटलर यूथ संगठन था उसकी सदस्यता लेना अनेवारे कर दिया गया था मतलब यहां पर फिर यहां पर यह चीज़े सिखाई जाती थी एक हिटलर को एक तरीके से देवता जैसे भगवान को प जैसे अब यह आपको बताया कि जो आउरते मतलब एक इनाम दिया जाता था बच्चे पैदा करने पर जैसे जिस आउरत ने 4 बच्चे पैदा किये तो उसे कांसे यानि की कांसे का वो दिया जाता था अवार्ड टाइप का कुछ दिया जाता था जो 6 बच्चे पैदा करती उसे चांदी का दिया जाता था और जो आठ से जादा बच्चे पैदा करती थी उसे सोने का अवार्ड दिया जाता था दूसरी चीज यहां पर उन महिलाओं को अलग-अलग तरीके के लिए सम्मान दिये जाते थे जैसे सैनिकों को अलग-अलग सम्मान दिये जाते थे न ऐसे जैसे कि चार बच्चों के लिए क्या था कांसे का अवार्ड था छे बच्चों के लिए चांदी का था और आठ बच्चों के लिए आपका सोने वाला था ठीक है और जो मैला हैं ये कह लिजए या फिर जो इस तरीयां अच्छे बैच्चे पैदा नहीं कर पाते थी यानि कि ज इसके बाद क्या होता है कि यह सारी परिस्तित्य तो हैं इसके बाद नासी प्रोपगेंडा जो आपका लास्ट टॉपिक है जो ओवर्वियू था मतलब किस तरीके से यह लोगों को प्रतारित कर रहे थे ठीक है अब यह जो था नासी प्रोपगेंडा इसमें इवैक्यू एशन एक स्कीम थी जिसके में लोगों को गैस चेंबरों तक ले जाया जाता था ठीक है ताकि उन्हें मारा जा सके इखटे लाख हो आप यह देखिए सरकारी यह जो मैंने अभी आपको आकड़े बताए थे नहीं यह सरकारी थे ठीक है जो सरकार की नाजर में थे और जो विचारे जिनका आकड़े ही नहीं है क्योंकि इतने रिकॉर्ड रिकॉर्डों में भी आपको पता है कि इतने छेड़ चाड़ी होती है कि साथ लाख यह जिनका record ही नहीं है ठीक है अब यहूदियों की छवियां अब इनको proper agenda कहा था कि यहूदियों को इना एक दम ऐसे दिखा देना कि इनी की वज़े से हमारे साथ इतनी जुल्म हुए ठीक है यह हमेशा मतलब जो यहूदी होते थे इन लोगों ने हमेशा जर्मन वासियों को सता है ठीक है ऐसे पोस्टर बनाए जाते थे जिसमें कि यहूदी पैसों के उपर बैठावा है और जर्मन जो जर्मन लोग थे वह उसके नीचे इदर इर्द गुर्द बैठे वे हैं ठीक है और इसमें एक फिल्म का नाम बहुत आता है दा एंटरनल जीव ठीक है यह जो फिल् यहूदियों की ठीक है और पोस्टर नारे इस तरीके से लगाए जाते थे कि यहूदियों की वज़े से ही सारे दुख दर्द इनकी जिंदगी में आये हैं ठीक है तीसरा जो में फीचर था देखे मीडिया कहते ना के मीडिया जो हर एक लोग कंतर का चौथा स्थम्ब इसल यह भी कहा जाता है क्योंकि मीडिया पूरे देश के सामने जो सरकार होती है ना उनकी स्तितियां सामने लाता है तो इसलिए लेकिन इसने जो हिटलर है ना हिटलर ने इसी काई फाइदा उठाया उसने मीडिया का फाइदा उठाया मीडिया से इस तरीके के पुरपचार क्य कि यहां दो तिन शब्द आपके बहुत बहुत जादा यूज होते हैं एक होता है अंतिन समधान और एक होता है यूथ नेजिया देखें अंतिन समधान का तात्पर यहूदियों से था जब मतलब सामुही रूप से यहूदियों को मौत दी जाती थी न यह कहले जे उन्हें मा यूथ नेजिया जो विकलांग बच्चे थे ना जो की मांसिक रूप से मतलब आसक्षम व्यक्ति थे या फिर शारिरिक रूप से आसक्षम थे तो उनके लिए यूथ नेजिया इनके लिए क्या करते थे कि इन्हें इन्हें भी एक साथ हजारों की संख्या में मौत के घाट उतार दिया जाता था अब ये सारी चीज़े अभी तक जितनी भी मैंने आपको पढ़ाएंगे इन्हें सब को अगर आप थोड़ा सा भी खंसाइस करने की कोशिश करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि नाचियों के क्या विचार धारा थी और इन्होंने महिलाओं के साथ बच्चों के साथ तेशवासियों के साथ कितनी चीज़ें गलत करी थी ठीक है तो यहां ही हमारा चैप्टर खतम होता है I hope मैंने आपके सा चीजों को भी सॉल्फ किया जा सके और रही बात हमारी क्लासिस की तो क्लासिस क्या है थोड़ा सा कंटेंट रेडी करने में मुझे टाइम लग रहा है क्योंकि मैं टॉपिक वाइज आपका कंटेंट रेडी कर रही हूं तो प्लीस आप लोगों से थोड़ी से ठीक है तो मैंने कोशिश की है बहुत अच्छी चीज़ें आप तक पहुंचाने की बहुत अच्छी चीज़ें आप लोगों के लिए तयार करने के लेकिन फिर भी अगर कुछ रह गया होगा तो आप मुझे comment box में comment करना मैं अगले चीजों में इन चीजों को ध्यान रखू और वीडियो अच्छी लगी हो, इंफोमीटिव लगी हो, तो प्लीस लाइक और शेयर कीजिएगा और थांक यू फोर वाचिंग ठीक है